Hello friends, welcome at NS knowledge point. आज 10 जनवरी है। 10 जनवरी है विश्व हिंदी दिवस। विश्व हिंदी दिवस का जो मुख्य उद्देश्य है कि विश्व में हिंदी का प्रचार प्रसार, उसके लिए एक अच्छा वातावरण बनाना और हिंदी के प्रति एक प्रेम पैदा करना, हिंदी की दशा के लिए जागरूकता फैलाना और इसी के तहत जो है हिंदी को विश्व भाषा के रूप में प्रस्तुत करना है। विदेशों में भारतीय दूतावास विश्व हिंदी दिवस को विशेष रूप से आयोजन किया जाता है। जितने भी सरकारी कार्यालय हैं वहाँ पे अलग-अलग विषयों पे हिंदी के लिए अलग-अलग कार्यक्रम आयोजन किया जाता है। अब इसके लिए कि 10 जनवरी क्यों चुना गया विश्व हिंदी दिवस के लिए, तो विश्व में हिंदी प्रचारित प्रसारित करने के उद्देश्य से विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन शुरू किया गया था। पहला विश्व हिंदी सम्मेलन 10 जनवरी 1975 को नागपुर में हुआ था और 10 जनवरी के दिन ही विश्व हिंदी दिवस के रूप में इसको मनाने का निर्णय लिया गया। भारत के पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने 10 जनवरी 2006 को प्रतिवर्ष विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी के रूप में मनाए जाने का घोषणा किया था। इसके अलावा एक और है जो विश्व हिंदी दिवस के अलावा वो है 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है भारत में, हिंदी दिवस के रूप में। और इसलिए मनाया जाता है क्योंकि 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने हिंदी को राजभाषा का दर्जा दिया था और तभी से 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। और आज हम लोग एक और जो बिहार स्पेशल एक प्रोग्राम है उसको हम लोग देख लें, मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति उद्यमी योजना। अब इस योजना के बारे में जानें तो इस योजना का आप कहीं भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर एल एस डब्ल्यू के स्टूडेंट हो उसमें भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जी एस में भी इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं फॉर्डर मटेरियल के रूप में। अब हम लोग इसको जानते हैं मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति उद्यमी योजना। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति वर्ग के जो शिक्षित बेरोजगार हैं, युवक और युवतियां, उनको स्वयं का रोजगार स्थापित करने के लिए मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति उद्यमी योजना संचालन किया जा रहा है। इस योजना का कार्यान्वयन जो किया जा रहा है वो है बिहार स्टार्टअप फंड ट्रस्ट द्वारा किया जाएगा। और इस योजना के अंतर्गत लाभ क्या होगा? अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के युवा युवतियों को उद्योग स्थापना करने के लिए और बेरोजगारी खत्म करने के लिए 5 लाख का ऋण उन्हें बिना किसी इंटरेस्ट का उपलब्ध कराया जाएगा। और इसके साथ ही आवेदक का चयन किए जाने के बाद में उसे परियोजना के जो लागत है, जितना उसको खर्च पड़ रहा है टोटल प्रोजेक्ट पे, उसका 50% तक अनुदान दिया जाएगा, मतलब 50% तक उसको माफ़ भी किया जाएगा, उसको ग्रांट दिया जाएगा। इसका ऐसा प्रावधान है। और मैक्सिमम जो है वो मैक्सिमम 5 लाख है। इसको अगर हम लोग इसमें देखें तो संबंधित प्रक्षेत्र के युवा युवतियों को कुल परियोजना लागत पर यूनिट, यहाँ पे बात हो रही है पर यूनिट का 50% अधिकतम 5 लाख ब्याज मुक्त ऋण होगा। और 50% जो है अधिकतम 50% या फिर अधिकतम 5 लाख विशेष प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत अनुदान यानी सब्सिडी दिया जाएगा।
और लाभुकों को प्रशिक्षण के लिए उसको पर यूनिट जो है पच्चीस हज़ार रुपया भी इसमें दिया जाएगा। मतलब इसके अतिरिक्त सभी जो लाभुक हैं उनको प्रशिक्षण और परियोजना अनुश्रवण समिति सहायता के लिए पर यूनिट पच्चीस हज़ार रुपये की दर से खर्च किया जाएगा। अब यहाँ पे सवाल उठता है कि योजना के अंतर्गत लाभार्थी के लिए योग्यता क्या होनी चाहिए। लाभार्थी की योग्यता जो है, सबसे पहला चीज़ कि बिहार के निवासी हो, उसके अलावा अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति वर्ग के अंतर्गत आते हों, कम से कम टेन प्लस टू या फिर इंटरमीडिएट या फिर आईटीआई, पॉलिटेक्निक डिप्लोमा या फिर उसी के लेवल का कोई समकक्ष उत्तीर्ण हो, अठारह वर्ष या इससे अधिक उम्र के हो और इकाई proprietorship firm, partnership firm, LLP और प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के तहत ये रजिस्टर्ड हो। तो ये जो है योजना के अंतर्गत लाभार्थियों का एक योग्यता है। तो इसमें जो इम्पोर्टेंट है, जो कि आप इस्तेमाल कर सकते हैं एग्जाम में, वो है कि इस योजना में है क्या। अनुसूचित जाति और जनजाति के अगर कुछ योजना अगर पूछता है वेलफेयर स्कीम, तो आप उस योजना में इसको डाल सकते हैं कि ये जो है बेरोजगारी खत्म करने के लिए पाँच लाख का ऋण उन्हें बिना किसी ब्याज का उपलब्ध कराया जाएगा।